Welcome back everyone. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं फ़ी रिलेटेड जो भी टॉपिक है सारा डिस्कस करेंगे, किस स्कॉलरशिप स्टूडेंट को कितनी फ़ी मिलेगी या फिर कितना ज़्यादा फ़ी आपको पे करना पड़ेगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। गवर्नमेंट medical college की जो ट्यूशन फ़ी है, एज you all know कि वन लाख रुपीज़ उसकी ट्यूशन फ़ी है। और अगर आप स्कॉलरशिप ले रहे हैं, चाहे कोई भी scholarship, M M V Y, Jan Kalyan, O B C, S T S C, post matric, आपको पूरी एक लाख रुपए आपके अकाउंट में या फिर कॉलेज के अकाउंट में आ जाएगा। आपको बिल्कुल भी फ़ी पे नहीं करनी है, सिर्फ आपको पे करनी है कॉशन मनी, जो one time caution money fourteen thousand rupees है, एडमिशन के टाइम पे पे करना है। बाकी हॉस्टल फ़ी और जो भी एक्स्ट्रा फ़ी और जो बॉन्ड का अमाउंट होता है वो सब आपको पे करना है। अब हम मेन बात करते हैं प्राइवेट medical college की। तो प्राइवेट medical college में जो ट्यूशन फ़ी होती है उसके अलावा देखिए हम यहाँ पर बात करते हैं पीपल्स, फॉर एग्जांपल हम पीपल्स की medical college की बात कर रहे हैं, तो ट्यूशन फ़ी के अलावा यहाँ पर लगती है A F R C G N D fee ten percent और M P P U R C development fee and all other miscellaneous fee. इसका मतलब क्या होता है मैं आप लोगों को बताती हूँ। ए एफ आर सी का मतलब है admission and fee regulatory committee madhyapradesh, उन्हें टेन परसेंट फ़ी देनी पड़ती है। और जो M P P U R C fee है वो है M P private university regulatory committee Bhopal, इन्हें फिफ्टीन परसेंट देनी पड़ती है। तो ये जो फ़ी होती है ट्यूशन फ़ी के अलावा जो प्राइवेट medical college में फ़ीस होती है, तो हम बात कर रहे हैं पीपल्स medical college भोपाल, तो पीपल्स में बारह लाख छियासठ हज़ार इसकी फ़ी है और two lakh twenty three thousand ये जो भी अभी हमने फ़ी की बात करी वो होता है। तो टोटल फ़ी इसकी हो जाती है फोर्टीन लाख एटीन थाउजेंड। और जो प्राइवेट medical college है, सभी प्राइवेट medical college का जो वन टाइम कॉशन मनी है वो है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। तो कौन सी स्कॉलरशिप में कितना अमाउंट मिलता है हम ये डिस्कस करने वाले हैं। तो अगर आप M M V Y scholarship ले रहे हैं तो आपको पूरी फ़ी मिलेगी, पूरी मीन्स सारी जो टोटल फ़ी है ना वो पूरी मिलेगी। अगर आप जन कल्याण स्कॉलरशिप ले रहे हैं तो भी आपको सारी फ़ी मिलेगी, सिर्फ आपको पच्चीस हज़ार देना है और जो भी हॉस्टल का और एक्स्ट्रा खर्च है वो देना है। S T S C scholarship ले रहे हैं पोस्ट मैट्रिक तो भी आपको सारी फ़ी मिलेगी। जैसे हम पीपल्स medical college की बात कर रहे थे, total fee twelve lakh sixty six thousand और two lakh twenty three thousand total मिलाकर जो फोर्टीन लाख एटी नाइन थाउजेंड हो रहा था, ये आपको पूरा कॉशन मनी छोड़कर पूरी स्कॉलरशिप अमाउंट आपको मिलती है। किसमें? S T S C, post matric, Jan Kalyan और एम एम वी वाई। लेकिन ओ बी सी कैटेगरी के स्टूडेंट के लिए यहाँ बहुत बड़ा नुकसान है। अगर वो O B C post matric scholarship लेकर एम बी बी एस कर रहे हैं तो उन्हें सिर्फ जो ट्यूशन फ़ी है ये ट्यूशन फ़ी का ही अमाउंट मिलेगा। उन्हें ये जो A F R C G N D fee है और M P P U R C development fee है ये नहीं मिलेगी। ये, ये जो अमाउंट है सभी medical college का आपकी स्क्रीन के सामने, ये उन्हें खुद देना पड़ेगा। मतलब ओबीसी कैटेगरी के स्टूडेंट टोटली फ़ी पर डिपेंडेंट नहीं रह सकते हैं, टोटली स्कॉलरशिप पर डिपेंडेंट नहीं रह सकते हैं, क्योंकि उन्हें इतना अमाउंट खुद देना पड़ेगा। यहाँ पर दिख रहा है, ये पीडीएफ आप डीएमई की वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं और वहाँ पर हर कॉलेज की इंडिविजुअल फ़ी देख सकते हैं और ओबीसी कैटेगरी के स्टूडेंट को कितनी फ़ी लग सकती है आप एक आइडिया लगा सकते हैं इस पीडीएफ को देखकर। वैसे मैं इसको जूम कर रही हूँ, आप सभी medical college की फ़ी देख लीजिए, ट्यूशन फ़ी और ये जो एएफआरसी और जो MP madhyapradesh private university regulatory commission Bhopal का जो फ़ी है ये भी आप देख सकते हैं, जो 15% होता है। तो ये फ़ी नहीं मिलती है। तो इस वीडियो में मुझे यही बताना था। Thank you so much for watching this video. Bye bye.